पुरूस के परमाणू तहकाने में पहुचे पुतिन क्या नया एटम बम फिट करेंगे पुतिन वर्ल्ड बॉर्ड द्री की तैयारी शुरू आखिर रूस के राष्टपती वलादमीर पुतिन के दिमाग में क्या चल रहा है क्योंकि रूस से आई इन तस्वीरों को देखकर पूरी धुनिया खौफ से काप रही है ये तस्वीरे पुतिन के उस परमाणू तैखाने की हैं जिसमें धुनिया को भस्म करने वाला आटम बम रखा हुआ है और अब देखिये पुतिन को उस बम के पास लेकर जाये जाता है जिसे फादर अफॉल बॉम कहा जाता है पुतिन के अधिकारी एक एक बात की जानकारी उन्हें दे रहे है Father of All Bomb को दिखाने के बाद पुतिन को परमानू तैखाने की उस जगा पढ़ ले जाये गया जिसकी तस्वीर दुनिया का कोई देश नहीं देखना चाहता है जो यहां, पुतिन को अधिकारी परमानू तैखाने की उस जगा पढ़ ले जाते हैं जहां पर मश्रूम क्लाउड दिखता है किसी भी परमानू हमले के बाद इसी तरहां का मश्रूम क्लाउड उठता है और पिर कुछी देर में सब कुछ तहस नहस हो जाता है मश्रूम क्लाउड देखने के बाद पुतिन बाहर निकलते हैं और एक रजिस्टर पर साइन कर देते हैं आगर पुतिन के इस साइन के क्या माइन है पुतिन ने किस ओर्डर पर साइन किया है दुनिया के चप्पे चप्पे में पुतिन का ये वीडियो देखा जा रहा है इस वीडियो को बार बार रिवाइंट किया जा रहा है इस वीडियो को बार-बार फॉरवर्ड किया जा रहा है और कुछ देशों ने तो वर्ल्ड वॉर्ड थ्री का काउंडाउन भी शुरू कर दिया है क्योंकि सभी को पता है कि पुतिन के परमाणू बम के निशाने पर कौन है पुतिन गुस्से से लाल है पुतिन के निशाने पर सुपर पावर अमेरिका का पावर सेंटर यानी वाइट हाउस आ चुका है पुतिन हर तीमत पर अब अमेरिका को घुटने पर लाना चाहते हैं अपनी पौज के सामने पुतिन लगातार हूंकार भर रहे हैं और इस उंगार की गूज अमेरिका के वाइट हाउस से लेकर नेटों के चप्पे चप्पे तक पहुँच चुकी है पुतिन क्यों तिल मिलाए हुए है यह आपको बताएंगे लेकिन उससे पहले देखिए वो तस्वीर जिसकी तैयारी पुतिन कर भी चुके है पुतिन के गुस्से का लेवल इस हद तक बढ़ चुका है कि रूस ने मिसाइले सेट कर दी और इन मिसाइलों का ट्रिगर भी पुतिन के हाथ में पहुँच चुका है जैसे अमेरिकी राश्टपती बाइडन का दिमाग रूस के आसपास ही घूनता है वैसे ही पुतिन के वाइट हाउस पर हमले की एक एक बारी कड़ी फिट हो चुकी है और अगर अब अमेरिका ने कोई भी चाल चली तो पुतिन को आटम बंप का ट्रिगर दबाने में देड नहीं लगेगी पुतिन के इस आटम हमले के बाद वाइट हाउस ही नहीं दुनिया का क्या होगा ये किस आटम के बयान अमेरिका ही नहीं बल्कि पूरी दुम्या की दशा और दिशा तैकर सकता है सुम्ये पुतिन ने क्या कहा थैसा नोवे नुवे नुवे ये वाव्सम व्लुचाइम में श्टो रजाए वरायतनी प्रटिन नदेश्वर रबोते नोवे इलेमें त्व्या आट पुतिन ने कहा सुधर जाओ पर ना उला दिये जाओगे आखिर पुतिन क्रोध से लाल क्यूं हो गए है वो क्यूं अमेरिका को ही भस्म करने पर आमादा है तो सुनिए पुतिन के इस हुस्से के पीछे है बाइडन का वो फैसला जिस से रूश सीधे सीधे अमेरिकी मिसाइल और हत्यारों की जद में आ जाएगा पुतिन के इस हुस्से के पीछे है अमेरिका का वो बयान जिसमें उसने कहा है कि वो जर्मनी में लंबी दूरी की मिसाइले तैनात करेगा अमेरिका और जर्मनी ने पिछले दिनों joint statement में कहा कि अमेरिका नेटो और योरपीए देशों के लिए अपनी प्रतिवादित्धा दिखाने के लिए जर्मनी में लंबी दूरी की मिसाइले तेनात करेगा अब इस मैप के जरीये देखे जर्मनी से रूस की कितनी दूरी है रुस्के सामरिक ठीकानु को निशाना बना सकती है, सुनिये पुतिन को वो क्या कह रहे हैं? अमेरिका ने कहा कि संयुक्त राज्य अमेरिका इन मिसाइलों की एपिसोटिक तैनाती की तैयारी में है, जिसमें SM-6, टॉम हॉक क्रूज मिसाइले और हाइपरसॉनिक हतियार शामिल होंगे, जिनकी यॉरप में वर्तमान शमताओं की तुल्ला में लंबी दूरी की शमता यही नहीं, पुतिन ने ये भी कहा कि मिसाइलों की उत्बादन के साथ ही उनकी ऐसी जगों पर तैनाती की जाएगी, जहां से पश्चिमी देशों पर दागी गई मिसाइलों का कोई भी निशाना चूके नहीं, आखिर पुतिन ने अमेरिका सहीत नेटो को क्यू चेतावनी ये. सुना आपने, पुतिन क्या कह रहे हैं? पुतिन कई बार अपनी मिसाइलों का दमखम दिखा चुके हैं. वो मिसाइले तैनाद करने की बात कह चुके हैं. वो एक तरफार रोक से खुद को अलग करने की बात कह रहे हैं. पुतिन ने इशारों में बड़ी बात कह दी है दरसल पुतिन के गुस्से की वज़े है अमेरिका का वो ऐलान जो उसने जर्मनी को लेकर किया है इस महीने की शुरुआत में अमेरिका ने कहा था कि वो जर्मनी में साल 2026 से लंबी दूरी की मिसाईलों को तैनात करना शुरू कर देगा अमेरिका ने कहा कि वो जर्मनी में SM6 टॉम हॉक क्रूज मिसाईलें और हाइपरसोनिक मिसाईलों की तैनाती करेगा अमेरिका ये तेना थी नैटो सदस्यों के प्रती अपने समर्पन दिखाने और योरोप की कथित सुरक्षा के नाम पर कर रहा है जोनी यहो दसीगाइमस्टी अकजोटस वाजनी रसीश्की अब्यक्त गसुदार्स्थ्वन्नवा इवायननवा उप्रावलेन्य अब समझे कि आखिर क्या है रूस की न्यूक्लियर डॉक्टरिंग जिसे बदलने की बाद पुतिन बार बार कर रहे है रूस का 2020 परमानू सुद्धान्त ये बताता है कि परमानू या दूसरे सामुहिक विनाश के हत्यारों या पारमपरिक हत्यारों को उप्योग करके किये गए हमले की प्रतिक्रिया के रूप में जब राज्य का स्तित्व ही खतरे में पड़ जाता है Federation of American Scientists के अनुसार रूस और अमेरिका अब तक दुनिया की सबसे बड़ी परमानू शक्तिया है जिन के पास दुनिया के लगबग 88 फीसदी परमानू हत्यार है दोनों अपने परमानू शस्त्रगार का आधुनी की करण कर रहे हैं जबकि चीन अपने परमानू शस्त्रगार को तेजी से बड़ा रहा है सोवियस संग के तूटने के बाद मॉस्को और वाशिंटन दोनों ने अपने हत्यारों की संख्या में भारी कटोती की लेकिन कोल्ड वॉर के हत्यार धाचे में गिरावट आई कई एक्सपर्स का दावा है कि अब उन्हें एक नई हत्यारों की दोड़ का डर है अभी हाल ही में वाइट हाउस के एक वरिश संयोगी ने कहा कि रूस चीन और अन्ने विरोधियों से बढ़ते खत्रों को रोकने के लिए संयुक्त राज्य अमेरिका को आने वाले वर्शों में अधिक रणनीतिक परमानू हत्यार तैनात करने पड़ सकते हैं रूस के पास कितने टेक्टिकल वेपन जब सामरिक परमानू हत्यारों की बात आती है तो रूस सबसे आगे गिना जाता है रूसी हत्यार गुदाम में अमेरिका और दूसरे नेटो गड़बंदन की तुलना में ज्यादा टेक्टिकल वेपन है विदेशी मीडिया के मुताबिक रूस के पास लगबग 2000 ऐसे अक्टिव टेक्टिकल वेपन मौजूद है जो अमेरिका से दसगुना अधिक है रिपोर्ट्स का ये भी कहना है कि अमेरिका के पास लगबग 200 सामरिक पम है इसमें से आधे यॉरप में तैनाद है दिशमलव 3 से 170 किलो टन की अलग-अलग शमता वाले ये 12 फीट के B61 परमानु बम इटिली, जर्मनी, तुर्की, बेलजियम और नेधरलिंड के 6 हवाई टिकानों पर तैनाद है इन हत्यारों को अलग तरह की मिसाईलों, टॉर्पीडों और बमों के जरिये हवा, पानी ये जमीन के रास्ते लांच किया जा सकता है यहां तक कि उन्हें एक इक इलाके से दूसरे इलाके में ले जाकर विस्पोर्ट किया जा सकता है अलग इस युद्ध को करीब से देख रहे एक्सपर्ट के मताबक रूस ऐसी मिसाईलों का उत्पादन तब तक फिर से शुरू नहीं करेगा जब तक कि अमेरिका विदेशों में मिसाईले तैनाद नहीं करता